नमस्कार मित्रों, आज हम छत्तीसगढ़ की मिट्टियों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला है लाल पीली मिट्टी। इसका जो लाल रंग होता है वो फेरस ऑक्साइड के कारण होता है और इसका पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है। लाल पीली मिट्टी का स्थानीय नाम मटासी है। छत्तीसगढ़ के मध्य तथा उत्तरी भाग में लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। इसकी जो मुख्य फसलें हैं वो है धान, अलसी, तिल, ज्वार, मक्का एवं कॉटन। छत्तीसगढ़ के सर्वाधिक भाग में पाई जाने वाली मिट्टी लाल पीली मिट्टी है। इसके पश्चात है लाल बलुई मिट्टी। लाल बलुई मिट्टी का स्थानीय नाम रेतीली मिट्टी भी है या इसको टिकरा मिट्टी भी कहते हैं। बस्तर के उच्च भूमि के ढालों पर पाए जाने वाली मिट्टी को लाल बलुई मिट्टी या टिकरा मिट्टी कहते हैं। इसका जो विस्तार है वो दंतेवाड़ा, बस्तर, कांकेर, राजनांदगांव तथा बालोद के दक्षिणी हिस्से में है। इसकी जो मुख्य फसलें होती है लाल बलुई मिट्टी की या टिकरा मिट्टी की जो मुख्य फसलें हैं वह है मोटा अनाज जैसे कोदो, कुटकी। इस हेतु यह बहुत ही उपयुक्त मिट्टी है। इसकी प्रकृति अम्लीय होती है। लाल दोमट मिट्टी यह ज़्यादातर दंतेवाड़ा और रकमा के क्षेत्र में पाई जाती है। इसका रंग लाल होता है, इसलिए इसे लाल दोमट मिट्टी कहते हैं, क्योंकि इसमें आयरन या लौह अयस्क की अधिकता होती है। लौह अयस्क की अधिकता के कारण इसका रंग लाल होता है और यह मिट्टी जल के अभाव में पत्थर के समान कठोर हो जाती है। नेक्स्ट है लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइट मिट्टी जो है वो कठोर होती है, इसलिए ईंटों के निर्माण में इस मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। लेटेराइट मिट्टी, इसका जो स्थानीय नाम है वो मुर्मी, मुर्मी या भाठा मिट्टी भी कहते हैं। इसका जो विस्तार है ज़्यादातर सरगुजा संभाग एवं जगदलपुर की ओर है। इसकी जो फसलें हैं लेटेराइट मिट्टी की वो आलू, टमाटर, चाय और लीची है। इसका रंग कत्था होता है और ध्यान रखेंगे कि कठोरता के कारण भवन निर्माण में उपयोगी है, क्योंकि इससे ईंटों का निर्माण होता है।
तत्पश्चात है काली मिट्टी। काली मिट्टी को स्थानीय नाम कन्हार मिट्टी भी कहा जाता है या भरी मिट्टी भी कहा जाता है, रेगुर मिट्टी भी इसे कहा जाता है। और ये ज़्यादातर मैकल श्रेणी, गरियाबंद, दुर्ग एवं बालोद में पाई जाती है। इसकी जो मुख्य फसलें हैं वह है गन्ना, कपास, चना, गेहूं, रबी फसल, गेहूं रबी फसल। और इसकी जल धारण क्षमता सर्वाधिक होती है। इसका जो काला रंग है काली मिट्टी का, जो क्या कन्हार मिट्टी का जो काला रंग है वो फेरिक टाइटेनियम के कारण होता है। फेरिक टाइटेनियम के कारण इसका रंग काला होता है। काली मिट्टी या कन्हार मिट्टी सबसे उपजाऊ मिट्टी कहलाती है, क्योंकि इस पर पानी की कमी से दरार पड़ जाती है। किस मिट्टी में जल रोकने की क्षमता सर्वाधिक होती है या अधिक होती है? तो ध्यान रखेंगे काली मिट्टी में जल रोकने की क्षमता सर्वाधिक होती है। किस प्रकार की मिट्टी में रबी तथा खरीफ दोनों फसलें होती है? रबी तथा खरीफ दोनों प्रकार की फसलें कन्हार मिट्टी में उगाई जा सकती हैं। कन्हार मिट्टी इसका आंसर है। रबी तथा खरीफ दोनों फसलें कन्हार मिट्टी में उगाई जा सकती हैं। राष्ट्रीय विभाजन व्यवस्था के अंतर्गत छत्तीसगढ़ की मिट्टियां लाल तथा पीली मृदा समूह के अंतर्गत आती हैं। तो कौन सा मृदा समूह है ये? लाल तथा पीला मृदा समूह। राष्ट्रीय विभाजन व्यवस्था के अंतर्गत यह मृदा समूह लाल तथा पीला मृदा समूह है। किन कणों की उपस्थिति के कारण लाल रेतीली मिट्टी का रंग लाल होता है? तो लाल रेतीली मिट्टी का रंग आयरन ऑक्साइड के कारण लाल होता है, ये ध्यान रखेंगे। काली मिट्टी जिसे कन्हार भी कहते हैं और लाल दोमट मिट्टी जिसे मटासी कहते हैं, तो काली मिट्टी और मटासी मिट्टी के मध्य पाई जाने वाली मिट्टी जो होती है उसे डोरसा कहते हैं। डोरसा। छत्तीसगढ़ के स्थानीय लोग किस मिट्टी को भरी मिट्टी या कन्हार मिट्टी कहते हैं? तो काली मिट्टी जो होती है उसे भरी मिट्टी या कनार मिट्टी भी कहा जाता है। राज्य में लाल दोमट मिट्टी किस जिले में मिलती है? तो राज ये ध्यान रखेंगे कि लाल दोमट मिट्टी बस्तर जिले में पाई जाती है। राज्य की किस प्रमुख मृदा का निर्माण गोंडवाना चट्टानों से हुआ है? तो राज्य की लाल पीली मृदा का निर्माण गोंडवाना चट्टानों से हुआ है। लाल पीली मृदा। स्थानीय भाषा में राज्य में पाई जाने वाली जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखेंगे, जलोढ़ मिट्टी को स्थानीय भाषा में कछार की मिट्टी कहा जाता है। जलोढ़ मिट्टी और कछार मिट्टी ये दोनों एक ही नाम है। नीले, काले या भूरे रंग की गहरी चीका मिट्टी कौन सी है? तो नीले, का, काले या भूरे रंग की गहरी चीका मिट्टी जो है इसे कन्हार मिट्टी को ही कहते हैं। कन्हार मिट्टी नीले, काले या भूरे रंग की गहरी चिक्का मिट्टी कहलाती है। कन्हार मिट्टी का काला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो कन्हार मिट्टी का जो काला रंग है वो टाइटेनिक मैग्नेटाइट के कारण होता है। टाइटेनिफेरस मैग्नेटाइट कह सकते हैं इसको। टाइटेनिफेरस मैग्नेटाइट के कारण कन्हार मिट्टी का रंग काला होता है। छत्तीसगढ़ के किस मिट्टी में निक्षालन की प्रक्रिया होती है? तो ध्यान रखेंगे, छत्तीसगढ़ के लेटेराइट मिट्टी में निक्षालन की प्रक्रिया होती है। गाद की अधिकता किस मिट्टी में पाई जाती है? तो गाद की अधिकता कछारी मिट्टी में पाई जाती है। मूंगफली के उत्पादन के लिए काली मिट्टी उत्तम मिट्टी मानी जाती है, ध्यान रखेंगे। मूंगफली के उत्पादन के लिए काली मिट्टी बहुत ही ज़्यादा अच्छी मिट्टी मानी जाती है। किस प्रकार की मिट्टी में उपजाऊ तत्वों के साथ पानी की भी कमी रहती है? तो ये ध्यान रखेंगे कि पहाड़ी मिट्टी में उपजाऊ तत्वों के साथ पानी की कमी रहती है। मुरुम किस मिट्टी को कहा जाता है? तो ये ध्यान रखेंगे, भाटा मिट्टी, जो भाटा मिट्टी होती है, भाटा मिट्टी, उसे मुरुम भी कहा जाता है। कौन सी मिट्टी एल्युमिनियम तथा लोहे की अधिकता के कारण सूखने पर कठोर हो जाती है? तो वही भाटा मिट्टी जो है ये एल्युमिनियम तथा लोहे की अधिकता के कारण कठोर हो जाती है। चूना प्रधान मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त मानी जाती है? तो ध्यान रखेंगे, चूना प्रधान मिट्टी धान की फसलों के लिए उपयुक्त मानी जाती है।
राज्य में पाई जाने वाली निम्न स्तरीय लेटराइट मिट्टी कौन सी है? तो यह भाटा मिट्टी है। छत्तीसगढ़ राज्य में किस मिट्टी का विस्तार कोंटा तथा दंतेवाड़ा तहसीलों में है? तो कोंटा तथा दंतेवाड़ा तहसील में लाल दोमट मिट्टी का विस्तार है, ध्यान रखेंगे। किस मिट्टी का निर्माण अपर्दित गोंडवाना तथा कुडप्पा चट्टानों से हुआ है? किस मिट्टी का निर्माण अपर्दित गोंडवाना तथा कुडप्पा चट्टानों से हुआ है? तो अपर्दित गोंडवाना तथा कुडप्पा चट्टानों से लाल पीली मिट्टी का निर्माण हुआ है, ध्यान रखेंगे। मैनपाट पठार के दक्षिणी भाग में किस मिट्टी की बहुलता है? तो मैनपाट पठार के दक्षिणी भाग में लेटेराइट मिट्टी की बहुलता है। कौन सी मिट्टी भवन निर्माण के लिए उत्तम मानी जाती है? तो भवन निर्माण के लिए ध्यान रखेंगे लेटेराइट मिट्टी उत्तम मानी जाती है। कौन सी मिट्टी कोदो व कुटकी जैसी फसलों के लिए उत्तम मानी जाती है? तो कोदो और कुटकी जैसी फसलों के लिए लेटेराइट मिट्टी उत्तम मानी जाती है। मिट्टी में पीला रंग किसका घोतक है? तो पीला रंग आपको पहले भी बताया गया है कि ये फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है। काली चीका मिट्टी में चूने की अधिकता होती है, ध्यान रखेंगे चूना। काली चीका मिट्टी में चूने की अधिकता होती है। लाल पीली मिट्टी को, लाल पीली मिट्टी को चावल मिट्टी की संज्ञा दी गई है। बस्तर में अधिकतर मिट्टियां अम्लीय मिट्टी है, क्षारीय नहीं बल्कि अम्लीय। तो बस्तर के तरफ जो मिट्टियां पाई जाती हैं वो अम्लीय हैं, ये ध्यान रखेंगे। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी लाल पीली मिट्टी है। वनीकरण के लिए, मतलब वनों के लिए, वनीकरण के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है लाल बलुई मिट्टी। भारतीय भूमि एवं मृदा सर्वेक्षण विभाग ने छत्तीसगढ़ की मिट्टी को पांच भागों में बांटा है। कितने भागों में? पांच भागों में। छत्तीसगढ़ की मिट्टी को पांच भागों में बांटा गया है। धन्यवाद, नमस्कार।